नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir बात करेंगे इस क्लास में दोस्तों CDP मनोविज्ञान psychology की बात करेंगे। मनोविज्ञान का पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और यह पार्ट नंबर थर्ड है, तीसरा पार्ट है बाई jaiswal sir. इस पार्ट में भी हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस करने वाले हैं। इसके पहले दो पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं, यानी ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चनों का टोटल फोर्टी क्वेश्चन जो है हम कंप्लीट कर चुके हैं और आज की क्लास को मिलाकर टोटल हम जो है सिक्सटी क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर लेंगे। इसके पिछले जो पार्ट हैं आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी दे दिया गया है, लिंक मिल जाएगी। तो देर न करते हुए चलिए शुरुआत करते हैं पार्ट नंबर थर्ड मनोविज्ञान CDP के। और आपके स्कोर जानते हैं, आपका फीडबैक जानते हैं कि ट्वेंटी में से आप लोगों का कितना स्कोर है। पहला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि नाच ना जाने आंगन टेढ़ा निम्नलिखित में से कौन सी उक्ति है? प्रक्षेपण है, तर्क संगतिकरण है, उदात्तीकरण है या विस्थापन हो जाएगा। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ साथियों, जिनका सपना है टेट एग्जाम को फतेह करना, सभी कमेंट कीजिएगा। तो नाच न जाने आंगन टेढ़ा में कौन सी उक्ति हो जाती है? तो इसमें क्या होता है? प्रक्षेपण हो जाता है। क्या होता है? प्रक्षेपण हो जाता है। बात करेंगे दूसरे प्रश्न की। दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है कि शिक्षा को सर्वप्रथम त्रिमुखी किसने कहा? जी हाँ, जो शिक्षा है इसको त्रिमुखी कहने वाले सर्वप्रथम कौन है? जॉन एडम्स है, डीवी है, अरस्तु हैं या प्लेटो है? सभी बताइएगा। देखिए, जब भी शिक्षा के त्रिमुखी की बात की जाती है, जॉन डीवी का नाम गिना जाता है। आप लोग अक्सर गलती कर देते हैं, एडम्स कर लेते हैं। तो एडम्स की अगर बात करते हैं, द्विमुखी का अगर नाम आता है तो एडम्स आता है और त्रिमुखी का नाम आता है तो जॉन डीवी की बात करेंगे। ठीक है, जॉन डीवी के अनुसार शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, अर्थात शिक्षा के तीन अंग शिक्षक, बालक और पाठ्यक्रम होता है। ये आपको नोट कर लेना है। अगला जो तीसरा प्रश्न है कि विकासात्मक विधि जो है कितने प्रकार की है? दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की, छह प्रकार की। सभी बताइएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें गृहिणी जिनका सपना है CTET एग्जाम को, टीटी एग्जाम को फतेह करना, स्कोर में बेटर करना, 125 प्लस का स्कोर यहाँ पे क्रॉस करना। जी हाँ, विकासात्मक विधि की प्रकार दो प्रकार की होती है। अब आप बोलेंगे कौन कौन से प्रकार की, ये आपको कमेंट करके बताना है कि विकासात्मक विधि के दो प्रकार होते हैं, कौन कौन से होते हैं, सभी लोग कमेंट कीजिएगा। बात करेंगे फोर्थ प्रश्न की। फोर्थ प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि शिक्षा को द्विमुखी सर्वप्रथम किसने कहा? अभी हमने एक बात किया, जब भी त्रिमुखी की बात की जाता है तो जॉन डीवी का नाम आता है, और जब भी द्विमुखी की बात की जाती है, द्विमुखी की, तो जॉन एडम्स का नाम आता है। दोनों चीज़ों को ध्यानपूर्वक समझ लेना है। ठीक है, तो शिक्षा को द्विमुखी सर्वप्रथम किसने कहा? जॉन एडम्स ने कहा। और त्रिमुखी किसने कहा? तो त्रिमुखी जॉन डीवी ने कहा। दोनों प्रश्नों को अपने माइंड पर स्टोर कर लेना है।
एडम्स द्वारा शिक्षा की प्रक्रिया के उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट हो जाता है कि शिक्षा रूपी द्विमुखी प्रक्रिया की दो धुरियाँ हैं। ये दो क्या है, धुरियाँ होती हैं। एक धुरी शिक्षक होता है और दूसरी धुरी बालक होता है, अकॉर्डिंग टू एडम्स। और जॉन डीवी का कहना है तीन धुरियाँ होती हैं, शिक्षक बालक के साथ पाठ्यक्रम भी होता है। पांचवा प्रश्न है, बाकी सभी क्लासेस चल रही हैं, चाहे हम ईवीएस की बात करें, बाल विकास की बात करें, ग्रामर की बात करें, सारी क्लासेस चल रही, क्योंकि तैयारी दोस्तों आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस का यहाँ पे क्रॉस करना है, ठीक है। तो प्रश्न है कि अभिप्रेरणा की प्राण वायु किसे कहते हैं? तत्परता को, परिपक्वता को, जिज्ञासा को या उपरोक्त सभी को कहते हैं। तो अभिप्रेरणा की प्राणवायु किसे कहा जाता है, सभी बताइएगा। तो अभिप्रेरणा की जो प्राणवायु होती है उसे हम परिपक्वता, जी हाँ, अभिप्रेरणा की प्राणवायु किसे कहते हैं? अभिप्रेरणा की प्राणवायु परिपक्वता को कहते हैं। सेकंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि रुचि क्या होती है? रुचि जन्मजात होती है, अर्जित होती है, दोनों होती है या कोई नहीं होता। देखिए कहते हैं इंटरेस्ट, आपकी किसमें रुचि है, आपका इंटरेस्ट किसमें है। तो रुचि देखिए, कुछ रुचियां जो है जन्मजात होती हैं, बच्चा जन्मसा जन्मजात ही बुद्धिमान होता है, बच्चे को मीठा खाना पसंद होता है, बच्चे को खेलना पसंद होता है, बच्चे देख कुछ चीज़ें जन्मजात होती हैं, कुछ चीज़ें अर्जित होती हैं, जैसे जैसे बच्चा बढ़ता जाता है उसकी जो रुचि है बदलती जाती है या वो रुचि जो है बढ़ती जाती है। तो रुचि जो है जन्मजात और अर्जित दोनों प्रकार की होती है, इसलिए हम यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन सही कर लेंगे। देखिए रुचि वह प्रेरक शक्ति है जो हमें किसी व्यक्ति, वस्तु या क्रिया के प्रति ध्यान देने के लिए प्रेरित करती है। रुचि दो प्रकार की होती है, जन्मजात रुचि और अर्जित रुचि। रुचि और ध्यान का संबंध कैसा होता है? तो रुचि और ध्यान का घनिष्ठ संबंध होता है, यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला कि अभिप्रेरणा क्या होती है? अभिप्रेरणा अनुभव है, वंशानुक्रम है, आध्यात्मिक है या सामाजिक होता है। सभी कमेंट कीजिएगा, आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, शर्मान है। jaiswal sir अभिनंदन स्वागत करते हैं। तो अभिप्रेरणा जो होती है यहाँ पे वंशानुक्रम दिया गया है, ये CTET में आया हुआ प्रश्न है, ठीक है, सीबीएसई ने सेकंड वाला ऑप्शन सही माना है। अगला प्रश्न है, सामूहिक रूप से तीव्र गति से बालक के व्यवहार का अध्ययन करने की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी होती है? जी हाँ, सामूहिक रूप से यानी ग्रुप में, ठीक है, तो सामूहिक रूप से तीव्र गति से बालक के व्यवहार का अध्ययन करने की जो सर्वश्रेष्ठ विधि कहलाती है वह प्रश्नावली है, साक्षात्कार विधि है, व्यक्ति इतिहास विधि है या बहिर्दर्शन विधि है। तो सर्वश्रेष्ठ जो विधि कहलाती है वह कहलाती है प्रश्नावली विधि की बात करते हैं, क्योंकि सामूहिक रूप से तीव्र गति से बालक के व्यवहार का अध्ययन करना है, ठीक है, सामूहिक ग्रुप की अगर बात की जाती है।
अगला प्रश्न है, बालक के व्यवहार का अध्ययन करने की सर्वश्रेष्ठ विधि है। अब देखिए यहाँ पे बालक का व्यवहार, देखिए पिछला जो प्रश्न था सामूहिक रूप से तीव्र गति से बालक के व्यवहार का अध्ययन करना है, तो उसके लिए प्रश्नावली है। लेकिन अगर प्रश्न आता है कि बालक के व्यवहार का अध्ययन करने की सर्वश्रेष्ठ विधि है, तब आपको किस ऑप्शन पर करेंगे? प्रश्नावली, साक्षात्कार, व्यक्ति इतिहास या बहिर्दर्शन। तो यहाँ पर बालक के व्यवहार का, बालक की बात की जा रही है, तो बालक के व्यवहार का अध्ययन करने की सर्वश्रेष्ठ विधि फिर यहाँ पे व्यक्ति इतिहास विधि हो जाएगी। ठीक है, थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया कि बालक की एक एक अवस्थाओं का वर्णन किस विधि में किया जाता है। जी हाँ, ऐसी विधि का नाम बताइए जो बालक की एक एक अवस्थाओं का अध्ययन किया जाता हो। कहते हैं ना, टुकड़ों टुकड़ों का पूरा निचोड़ तैयार किया जाता है। तो बालक की एक एक अवस्थाओं का अध्ययन जो है किस विधि पर किया जाता है? क्या वह विधि आपकी प्रश्नावली है, विकासात्मक है, व्यक्ति इतिहास विधि है या बहिर्दर्शन विधि की बात करते हैं। तो बालक की एक एक अवस्थाओं का वर्णन जो है आपके विकास विकासात्मक विधि पर किया जाता है। यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। सांख्यिकी विधि के प्रवर्तक कौन है आपके? आपके थर्स्टन हैं, फ्रायड हैं, विलियम जेम्स है या गार्डनर हो जाते हैं। सभी बताइएगा। देखिए सांख्यिकी विधि के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वह हमारे थर्स्टन माने जाते हैं। जी हाँ, जब भी सांख्यिकी का जिक्र होता है थर्स्टन मनोवैज्ञानिक का नाम सिरों पर ही आ जाता है। अगला प्रश्न है, बहिर्दर्शन विधि के कितने भाग होते हैं? यहाँ पे किसकी बात की जा रही है? भागों की बात की जा रही है। बहिर्दर्शन विधि के दो भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, चार भाग होते हैं या पांच भाग होते हैं? सभी बताइएगा, सभी कमेंट कीजिएगा। आप सभी लोग ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं। jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन करते हैं, आप सभी के माता पिता को नमस्कार प्रणाम करते हैं। माँ सरस्वती की अभिनंदना प्रार्थना है और अभिनंदना प्रार्थना भी करते हैं कि आप लोग जो दिल जान से मेहनत लगाकर प्रत्येक भारत के निवासी मेरे शेर शेरनी भाई बहन सभी दिल जान से जुटे हुए हैं CTET में अव्वल आने का 125 प्लस स्कोर प्राप्त करने का। तो बहिर्दर्शन विधि के अगर भागों की बात की जाती है तो हमारा बहिर्दर्शन विधि के चार भाग होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये आपको कमेंट करके बताना है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो कमेंट कीजिएगा, हम नेक्स्ट क्लास में इसका जिक्र कर देंगे, डिटेल के साथ आपको बता दिया जाएगा। शिक्षा मनोविज्ञान क्या होता है? व्यवहार का अध्ययन करना है, व्यवहार में परिवर्तन करना है, बाल विकास होता है या व्यवहार के कुशलता लाना है। अब आप देखेंगे जब हम किसी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होता है पेडागॉजी में तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम सही कर लेते हैं। अब देखिए तीनों में व्यवहार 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 दिया गया है और एक में व्यवहार नहीं दिया गया है, तो हमें अगर उत्तर नहीं मालूम है तो डिफरेंट ऑप्शन को चुनना है। तो शिक्षा जो मनोविज्ञान है वह क्या है? बाल विकास है। ठीक है, चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करते हैं। थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की।
अगला प्रश्न है, आदत, ज्ञान, अभिवृत्ति को जो है अर्जित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? जी हाँ, हमारी जो आदतें हैं, हमारा ज्ञान है, हमारी अभिवृत्तियाँ हैं, बालक की जो आदत है, ज्ञान, अभिवृत्तियाँ हैं, उनको अर्जित करने की जो प्रक्रिया है उसको अधिगम कहते हैं, बुद्धि कहते हैं, अभिप्रेरणा कहते हैं या व्यक्तित्व कहते हैं। सभी बताइएगा। सारे ऑप्शन आपको बिल्कुल ए टू जेड लग रहे हैं और सारे ऑप्शंस जो दिए गए हैं इन सभी शब्दों से प्रश्न बनते हैं। तो आदत, ज्ञान, अभिवृत्ति को अर्जित करने की प्रक्रिया है, कौन सी प्रक्रिया कहलाती है? तो वह हमारी अधिगम की है। जो हमारी आदतें हैं, हमारा ज्ञान है, अभिवृत्तियां हैं, उनको अर्जित करने की प्रक्रिया ही अधिगम कहलाती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अधिगम का चालक किसे कहा जाता है? अधिगम का चालक, जैसे बस का चालक क्या होता है? ड्राइवर होता है, कार का चालक, साइकिल चालक, ठीक है। तो इसी प्रकार अधिगम का चालक किसे कहते हैं? बुद्धि को कहते हैं, संयोजन को कहते हैं, अभिप्रेरणा को कहते हैं, अनुबंधन को कहते हैं। देखिए अधिगम हम क्यों सीखते हैं, ठीक है, अधिगम जो होता है, हम जो सीखते हैं, तो अधिगम का चालक किसे कहते हैं? तो अधिगम का चालक अभिप्रेरणा की बात करते हैं। कहीं ना कहीं अभिप्रेरणा का होता है, तो अधिगम का चालक अभिप्रेरणा को कहा जाता है। जब आपके अंदर अभिप्रेरणा होगी तभी आप लोग अधिगम करते हैं। <coughs> तो अधिगम का चालक यहाँ पे क्या हो जाएगा? अभिप्रेरणा। फिफ्टीन प्लस कंप्लीट कर चुके हैं, पांच प्रश्न और करेंगे। इस टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस के पार्ट को जल्दी कंप्लीट करते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, व्यवहार में परिवर्तन होता है अभ्यास के द्वारा, अनुभव के द्वारा, प्रशिक्षण के द्वारा या सभी के द्वारा होता है। तो व्यवहार में जो परिवर्तन होता है वह अभ्यास के द्वारा भी होता है, ठीक है। जब हम डेली प्रैक्टिस करते हैं तो हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है। अनुभव के द्वारा होता है, जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो हमें अनुभव भी प्राप्त होगा, तो अनुभव के द्वारा होता है। जब हम अभ्यास और अनुभव दोनों चीज़ें करते हैं तो प्रशिक्षण भी लेते हैं, तो प्रशिक्षण लेते हैं या देते हैं, दोनों पर भी अनुभव मिलता है। तो व्यवहार में परिवर्तन इन तीनों के द्वारा होता है, अभ्यास, अनुभव और प्रशिक्षण। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो दिया गया है वह सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न है कि निर्जीव वस्तुओं को सजीव समझना स्कीमा है, स्कीम्स है, जीववाद है या आत्मसातकरण है, सभी बताइएगा। ये सारे जो ऑप्शन दिए गए हैं इन सारे ऑप्शन को एग्जाम पे प्रश्न पु-, अ, बनते हैं, एग्जाम पर उत्तर बनते हैं, एग्जाम पर जिक्र होता है। तो निर्जीव वस्तुओं को सजीव समझना क्या कहलाता है? जीववाद कहलाता है, ठीक है। कोई भी मान लीजिए निर्जीव वस्तु है, कलम है, अगर हम इसको जीव समझ रहे हैं तो ये क्या हो जाता है फिर, वह जीववाद कहला जाता है। थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न, समायोजन निर्देशित करता है लक्ष्य की ओर, उद्देश्य की ओर, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखिए कोई भी प्रश्न ऐसा प्रश्न नहीं होता है, प्रत्येक प्रश्न जो है आपके ऑप्शंस उत्तर से संबंधित होता है, कनेक्ट होता है। बस हमें जो उस प्रश्न और उत्तर की कनेक्टिविटी को अगर पहचान लिया, उस प्रश्न और उत्तर का जो एकजुट होता है अगर कनेक्ट को पहचान लिया, उनसे संबंध, उनका संबंध को पहचान लिया तो उत्तर आसान हो जाता है। जिस प्रकार समायोजित, समायोजन निर्देशन करता है या समायोजन निर्देशित करता है, तो कोई भी जब हम कहीं पर समायोजित करते हैं तो हमें क्या निर्देशन मिलता है वहाँ से? भाई हम समायोजन क्यों करेंगे? हमें कहीं ना कहीं आगे बढ़ना है, हम उस परिस्थिति से हमें निकलना है, तब हम उस परिस्थिति का संयोजन करते हैं। जब हम कहीं किसी नई जगह पर जाते हैं तो वहाँ हमें ढलना होता है, तब भी हम वहाँ पे क्या करते हैं, संयोजन करते हैं। तो समायोजित निर्देशित किस को कर रहा है? अपने लक्ष्य की ओर, हमारा जो लक्ष्य है उसके लिए हमें संयोजन करना पड़ता है, तो समायोजन निर्देशित करता है लक्ष्य की ओर। ठीक है, तो मैंने क्या कहा, प्रश्न और उत्तर का पूरा ए टू जेड संबंध होता है, कनेक्ट होता है, केवल हमें समझना है। अगला कि व्यक्ति का गुणात्मक सुधार क्या होता है? तो व्यक्ति का गुणात्मक सुधार अधिगम होता है, अभिप्रेरक होता है, व्यक्तित्व होता है या बुद्धि होती है। सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए व्यक्ति का जो गुणात्मक सुधार होता है वह हमारा व्यक्तित्व कहलाता है। ठीक है, हम सभी व्यक्ति हैं और हमारे जब गुणात्मक सुधार होते हैं तो एक व्यक्तित्व आता है, तो व्यक्ति, व्यक्ति का गुणात्मक सुधार ही व्यक्तित्व कहलाता है। तो यहाँ पे नो डाउट थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करेंगे इस क्लास का बीसवां प्रश्न, इस पार्ट का बीसवां प्रश्न, अनुभव। अनुभव क्या होता है? अनुभव एक जैविक कारक है, सामाजिक कारक है, मानसिक कारक है या शारीरिक कारक है। बेहतरीन प्रश्न, लाजवाब प्रश्न, सिलेक्शन वाला प्रश्न, संभावित प्रश्न है। इस प्रश्न का उत्तर आपको मॉक क्वेश्चन के रूप में है, सभी को कमेंट करके बताना है कि अनुभव क्या होता है, अनुभव कौन सा कारक होता है, आपका जैविक, सामाजिक, मानसिक या शारीरिक कारक होता है। साथ ही साथ मनोविज्ञान सीडीपी के पार्ट नंबर थर्ड में ट्वेंटी में से आपने कितना स्कोर प्राप्त किया सभी कमेंट कीजिएगा, क्योंकि आपको पता है आउट ऑफ 150 में से पेडागॉजी और मनोविज्ञान की जो है लगभग आपके 30 प्लस से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए मनोविज्ञान पेडागॉजी का पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूं आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।